सिपाही हरी सिंग ग्रनेडियर्स पचपन्दी बचालियन दिराष्टी राइफल्स मर्वपराद सक्रा 18 फरवरी 2019 की रात को गाउं पिंगलाना जिला पुलवामा जमूर कश्मीर में 14 फरवरी 2019 को CRPF काफिले पर IED हमले के लिए जिम्मेदार आतंकवादी समु के उपस्थिती के बारे में सूचना के आधार पर एक अभियान शिरू किया गया सिपाही हरी सिंग ने मेजर विभूती शंकर डॉंडियाल के साथ सामने से लेत्रत्व किया आतंकवादियों ने अंधा धूंद गोली बारी शुरू की जिसके परिणाम स्वरूप सिपाही हरी सिंग कई गोलिया लगने से गमभी रूप से घायल हो गये घायल होने के बावजूद उन्होंने आतंकवादियों की गोली बारी का मुहतोर जवाब दिया और आतंकवादियों को भागने नहीं दिया अपनी जान की परवाह न करते हुए वे प्रभावी गोलाबारी करते हुए गोलाबारी के बीच गोशाला के नस्दीग गए जब आतंकवादी गौशाला से अंधा धुंद गोलाबारी करते हुए बाहर निकले तब उन्होंने भारी गोलाबारी करके एक आतंकवादी को मार गिराया और एक अन्य आतंकवादी को घायल कर दिया और अभियान स्थल पर आतंकवादियों से लड़ते हुए शहीद हो गए मारे गए आतंगवादी की पहचान जैशे मुहम्मद तंजीम आतंगवादी संगतन श्रेली A++ के रूप में हुई इस प्रकार सिपाही हरी सिंग ने करतव निश्था अदम में साहस और निस्वार्थ सेवा का प्रदर्शन करते हुए भारतिय सेना की गौरव शाली परंपरा के अनुसार सर्वोच बलिदान दिया स्वर्गी सिपाही हरी सिंग की पत्नी शीमती राधा बाई करते हैं